क्या आपको भी डर है कि सर्दियों में आपके पौधे मुरझा जाएंगे? लेकिन रुकिए, अगर आप चाहते हैं कि आपके पौधे सर्दियों में भी हरे भरे रहे तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आज हम बात करेंगे उन खास तरीकों की जिनसे आप अपने बगीचे को सर्दियों के मौसम के लिए तैयार कर सकते हैं। वैसे कभी आपने सोचा है कि पौधे भी ये सोचते होंगे कि सर्दियां आने वाली है, अब हमारी देखभाल कौन करेगा? सबसे पहला और सबसे जरूरी कदम है अपने बगीचे की सफाई। सभी तरह की पुरानी पत्तियां, खरपतवार और टहनियों को अपने पौधों से हटाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सोचिए, जैसे हम सर्दियों में अपने घरों को साफ करते हैं, वैसे ही सर्दियों से पहले अपने बगीचे को भी चमकाना जरूरी है। लेकिन क्या सिर्फ सफाई काफी है? बिल्कुल नहीं। अब बात करते हैं उन नाजुक पौधों की जिन्हें सर्दियों में खास देखभाल की जरूरत होती है, जैसे कि तुलसी, मनी प्लांट और दूसरे ट्रॉपिकल पौधे। ठंडी हवाएं इन्हें नुकसान पहुंचा सकती है, इसीलिए इन पौधों को या तो घर के अंदर रखें या इन्हें प्लास्टिक की पन्नी से कवर कर दे। सोचिए, अगर हमने इन्हें यूं ही छोड़ दिया तो क्या होगा? तो सर्दियां इनके लिए जानलेवा साबित हो सकती है। और हाँ, ध्यान रहे कि पौधे इंसानों की तरह कंबल में लिपट नहीं सकते, पर हम पौधों का भी सर्दियों में ख्याल रख सकते हैं। अब आते हैं सबसे अहम बात, मल्चिंग पर। ये पौधों के लिए सर्दियों का कंबल है। सूखे पत्तों, भूसों, घास का इस्तेमाल करके आप अपने पौधों की मिट्टी की सतह को ढक सकते हैं। इससे मिट्टी में नमी बनी रहेगी और जड़ें ठंड से बची रहेगी। लेकिन मल्चिंग करते वक्त आपको एक खास बात का ध्यान रखना चाहिए। क्या है वो बात, वीडियो में आगे बात करते हैं। सर्दियां आने से पहले अपने पौधों की कटाई छटाई करना फायदेमंद होता है। ये पौधे को नई ऊर्जा देता है और सर्दियों के समय उन्हें मजबूती से खड़ा रहने में मदद करता है। सोचिए, जब सर्दियों के बाद नए पत्ते और फूल तेजी से उगेंगे तो आपका बगीचा कितना हरा भरा और सुंदर दिखेगा। लेकिन क्या प्रूनिंग से ही आपके पौधे की सारी समस्या खत्म हो जाएगी? शायद नहीं, क्योंकि सर्दियों में पानी देने का तरीका भी थोड़ा बदल जाता है। ज्यादा पानी देने से आपका पौधा सड़ सकता है, क्योंकि ठंड में मिट्टी में नमी लंबे समय तक बनी रहती है। इसीलिए पानी कम दे और सही समय पर दे। ध्यान रहे, सर्दियों में आपको अपने पौधों में ज्यादा पानी नहीं देना, क्योंकि अगर आपने ज्यादा पानी अपने पौधों में डाल दिया तो इससे होगा कि आपके पौधे की जड़ें सड़ सकती है और एक बार आपके पौधे की जड़ें सड़ गई तो आपके पौधे में और कुछ भी नहीं बचेगा। और ध्यान रहे कि सर्दियों में आपको अपने पौधों को गीला भी नहीं रखना है। सर्दियों में पौधों को खाद डालना जरूरी नहीं होता, क्योंकि इस समय उनकी ग्रोथ धीमी हो जाती है। ज्यादा खाद डालने से आपका पौधा कमजोर भी हो सकता है। खाद डालने के लिए बस सर्दियां बीतने का इंतजार करें, ताकि जब नए मौसम में पौधे की ग्रोथ तेज हो तब वो अपनी पूरी ऊर्जा से खिल सके। लेकिन क्या आपको पता है कि कौन से पौधे सर्दियों में भी अच्छी ग्रोथ करते हैं? इनके बारे में जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहे। सर्दियों में कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो न केवल सर्दियों को सहन करते हैं बल्कि बेहतर तरीके से बढ़ते भी हैं। ब्रोकली, गाजर, पालक जैसे सर्दियों के पौधों को अब लगाने का सही समय है। आपकी गार्डनिंग का मजा तब दुगना हो जाएगा जब ठंडी हवाओं के बीच हरी भरी सब्जियां और फूल खिलेंगे। तो ये थी कुछ आसान और कारगर टिप्स जिसकी मदद से आप अपने बगीचे को सर्दियों के लिए तैयार कर सकते हैं। और अब डर को पीछे छोड़िए और अपने पौधों को सही तरीके से तैयार कीजिए। याद रहे, थोड़ी सी मेहनत और सही जानकारी के साथ आपके पौधे सर्दियों में भी खिलखिला सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और अगर आप जानना चाहते हैं कि सर्दियों के मौसम में कौन से फलों के पौधे लगाए जा सकते हैं तो साइड में आ रही वीडियो पर क्लिक करिए, मैं आपसे वही मिलता हूँ। और साथ ही साथ देखते रहिए Farming with Hardik, आपके पौधे भी आपको जरूर धन्यवाद कहेंगे।